नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Industrial Solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Friends, aaj ki video के अंदर मैं आपको समझाऊंगा Fluid Static के सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की, दैट इज Pascal's law. जी हाँ फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर हम जानेंगे कैसे हम Pascal's law या फिर पास्कल प्रिंसिपल का यूज करके एक छोटी सी फोर्स से बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट के फोर्स को जनरेट कर सकते हैं और कैसे हम Pascal's law का हाइड्रोलिक्स के अंदर यूज करते हैं, इस वीडियो के माध्यम से आपको क्लियर हो जाएगा। Friends, चाहे आप किसी भी बैकग्राउंड से हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल या कोई भी बैकग्राउंड हो, इतने आसान तरीके से आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, पूरा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे कि आपने देखा ही है फ्रेंड, Pascal's law का हम यूज करते हैं कार्स को लिफ्ट करने के लिए हाइड्रोलिक सिस्टम में, हाइड्रोलिक ब्रेक्स के अंदर यूज करते हैं, फोर्कलिफ्ट्स के अंदर यूज करते हैं। उन सभी में क्या कॉन्सेप्ट यूज होता है वो आज हम क्लियर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम समझते हैं पास्कल प्रिंसिपल क्या होता है, पास्कल ने क्या कहा था अपने प्रिंसिपल के अंदर। अकॉर्डिंग टू पास्कल, एक इंक्लोज कंटेनर के अंदर, ये एक इंक्लोज कंटेनर है जिसके अंदर फ्लूइड भरा हुआ है, ऐसे कंटेनर के अंदर हर एक पॉइंट पे प्रेशर इक्वल होगा। मतलब कि मान के चलिए अगर यहाँ पे P1 प्रेशर है, यहाँ पे P2 है, तो Pascal's law के अकॉर्डिंग P1 इक्वल्स टू P2, दोनों का प्रेशर इक्वल होगा। चलिए फ्रेंड, कोई दिक्कत नहीं। और हम जानते हैं फ्रेंड, प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। इसका मतलब F1 upon A1 equal to F2 upon A2। ये आपका हो गया है कॉन्सेप्ट Pascal's law के थ्रू। अब हमने क्वेश्चन लिया हुआ है न्यूमेरिकल, जिसके थ्रू मैं आपको पूरा आगे का लेक्चर समझाऊंगा, जिसमें मैंने क्या कहा है, पहले आपको क्वेश्चन समझाता हूं। हमें क्या कैलकुलेट करना है, F1 फोर्स कैलकुलेट करना है। ये F1 फोर्स और इसके साथ हमने जो एरिया दिया हुआ है, ये पिस्टन मान लीजिए P1 का एरिया है 50 सेंटीमीटर स्क्वायर और पिस्टन 2 का एरिया है आपका 4000 सेंटीमीटर स्क्वायर। और हमें इस फोर्स को कैलकुलेट करना है जो 16,000 न्यूटन की कार को लिफ्ट करेगी। वेट दिया हुआ है मैंने कितना, 16,000 न्यूटन। तो चलिए फ्रेंड, यही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे हम। सबसे पहले हमें क्या करना है, लेकिन जो मैंने वेट दिया हुआ है न्यूटन में दिया है, तो एरिया भी हमें मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना होगा। क्यों? क्योंकि जो वेट की फ्रेंड यूनिट होती है, एसआई यूनिट, वो होती है न्यूटन, और एरिया की क्या होती है, मीटर स्क्वायर। लेकिन गिवन है सेंटीमीटर स्क्वायर में। हम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे इन्हीं दोनों को लेके, आपका आंसर सही आया था, लेकिन आप कहाँ फंस जाते, मान लो एक दे दिया होता सेंटीमीटर स्क्वायर में और दूसरा मीटर स्क्वायर में, तब आप फंस जाते। इसीलिए हम पूरे कॉन्सेप्ट से ही चलते हैं। तो मान के चलिए ए वन वो गिवन है 50 सेंटीमीटर स्क्वायर, इसको अपन कन्वर्ट कर लेते हैं मीटर में। मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए टेन टू की पावर फोर से अपन डिवाइड मारते हैं, ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर में, कितना होगा point zero zero five metre square. ऐसे ही अपन ए टू को कैलकुलेट कर लेते हैं। ए टू कितना है फोर थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका फोर थाउजेंड अपॉन टेन टू की पावर फोर से डिवाइड मार देंगे, इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी पॉइंट फोर मीटर स्क्वायर। चलिए फ्रेंड, अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, एफ वन। तो एफ वन क्या हो जाएगा यहाँ से, F two A one upon A two, दोनों एरिया का रेशियो। अब friend F one F two, F one तो हमें कैलकुलेट करनी है, लेकिन एफ टू क्या है, एफ टू किसके इक्वल होगी, ये आपकी वेट के इक्वल होगी जिसको हमें लिफ्ट करना है। मतलब कि ये जो है न्यूटन, ये आपका फोर्स टू हो जाएगा। तो ये हो गया सोलह हजार न्यूटन इंटू एरिया क्या दिया हुआ है point zero zero five metre square upon point four metre square. Metre square से मीटर स्क्वायर गया, यहाँ से हटाएंगे तो तीन जीरो नीचे आ जाएंगे, यहाँ से इंटू टेन हो जाएगा, ये गया यहाँ से ये गया, ये हो जाएगा फोर टाइम्स, तो फोर फाइव इंटू टेन ये हो जाएगा आपको टू हंड्रेड न्यूटन एफ वन। जी हाँ फ्रेंड, हमने कैलकुलेट कर लिया है, जो हमारी फोर्स निकल के आ रही है दैट इज टू हंड्रेड न्यूटन। मतलब फ्रेंड हम एक छोटे से पुश से, एक छोटे से फोर्स से, जो कि दो सौ न्यूटन का फोर्स है, इस फोर्स से हम सोलह हजार न्यूटन की वेट के कार को लिफ्ट कर सकते हैं। यही है कॉन्सेप्ट Pascal Law का, यही है स्ट्रेंथ Pascal Law की। फ्रेंड कितने छोटी सी एक एफर्ट से हम कितनी बड़ी कार को लिफ्ट कर सकते हैं। आशा करता हूं फ्रेंड पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया होगा। इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट बचता है रिलेटेड Fluid Static या फिर Pascal's Law से या फिर इस न्यूमेरिकल से, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.